हाय एवरीबॉडी, आज का वीडियो बहुत दिनों बाद आ रहा है, ठीक है। तो हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ स्टार्ट करते हैं, जो युआन और इंडियन रूपी, ये दोनों के बीच में जो अभी Russia trade की वजह से प्रॉब्लम हो रही है, as in Russia rupee Indian rupee की डिमांड वहाँ पे Russia में जो थी, तो उसको कुछ एक्सटेंट तक युवा, युआन की वहाँ पे डोमिनेंस बढ़ रही है, जिसकी वजह से इंडियन रूपी को थोड़ा लॉस हो रहा है। तो एग्जैक्टली पूरा मैटर क्या है वो हम समझेंगे। ये समझने के पहले जो हमें स्टैटिक कॉन्सेप्ट्स आने चाहिए हम उसको भी देखेंगे ब्रीफ। तो आप ये आर्टिकल देख सकते हो आज की, ठीक है, yuan dilemma in Russia trade. अब Russia trade का युआन से क्या रिलेशन है, या फिर इंडियन रुपी उसमें कहाँ कैसे इन्वॉल्व होता है, ठीक है, तो ये सारे इशूज़ हम वन बाई वन करके समझेंगे। तो बताया या, बताया यहाँ पे ये जा रहा है कि आ, जो रुपी की डील है, अब ये क्या है इस पर भी हम बात करेंगे फ़िलहाल। तो रशियन बायर्स जो है ना, जो हम सामान वहाँ पे बेच रहे हैं, तो हमें हमें पेमेंट मिलनी चाहिए आइडिया ऐसे रुपी में मिलनी चाहिए, तो वो रुपी में ना मिलके वो युआन में मिल रही है। तो इसके क्या इम्प्लीकेशन हो सकते हैं ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके पहले गवर्नमेंट के जितने भी एफर्ट्स रहे हैं अभी पास्ट कुछ मंथ्स में, सो that Russian buyers वो रुपी यूज़ करें, तो वो क्यों फेल होता, फेल अभी हो रहा है। तो ये आर्टिकल बहुत ही इंफॉर्मेटिव है, इसको आप अगर रीड करोगे तो आपको बहुत कुछ पता चलेगा इसमें, लेकिन फिर भी मैं बेसिक आपको समझा दे रहा हूँ अभी। तो सबसे पहले हम बहुत पहले चलते हैं, ठीक है, क्योंकि इंटरनेशनल ट्रेड में आप इसको अच्छे से समझ पाओगे अगर आपने बार्टर बार्टर सिस्टम समझ लिया। तो बार्टर ट्रेड क्या होता था कि मान लो बहुत पहले जब करेंसीज नहीं हुआ करती थी, ठीक है, ग्लोबल या लोकल करेंसीज नहीं होती थी, तो उस समय क्योंकि हर कोई, मैं फार्मर्स का एग्जांपल लेता हूँ जैसे, तो सपोज़ कि कोई मार्केट नहीं है, हम बहुत पहले की बात कर रहे हैं, जब उस समय कोई मार्केट नहीं हुआ करता था, कोई करेंसी नहीं थी, तो हर किसी की ज़रूरतें अलग-अलग हो सकती हैं। और किसी विलेज में अगर बहुत सारे फार्मर्स हैं तो ऐसा हो सकता है कि अलग-अलग फार्मर्स अलग-अलग चीज़ों की कल्टीवेशन करें। जैसे कोई हो सकता है कि राइस की कल्टीवेशन कर रहा होगा, ठीक है, कोई हो सकता है वीट की कर रहा होगा। अब ये दोनों क्योंकि अलग-अलग सीज़न के हैं, लेकिन आप यहाँ पे बस एग्जाम्पल को ऐसे समझो कि एक ही टाइम पे राइस और वीट दोनों की प्रोडक्शन हो रही है, ठीक है। तो कोई राइस की कल्टीवेशन कर रहा होगा, कोई वीट की कल्टीवेशन कर रहा होगा। अब जिसने राइस को कल्टीवेट किया है उसके पास राइस तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है, लेकिन उसके पास वीट नहीं है, राइट। तो वो क्या करेगा कि कुछ राइस ऑफर करेगा फार्मर बी को। सपोज ये फार्मर ए है और ये फार्मर बी है, तो फार्मर ए कुछ राइस ऑफर करेगा फार्मर बी को कि तुम मेरे से राइस ले लो थोड़ी और मुझे थोड़ी वीट दे दो, मतलब कि मेरे पास जो है वो मैं तुम्हें दे देता हूँ, तुम्हारे पास जो एक्सेस में है वो तुम मुझे दे दो। तो इससे क्या हुआ कि फार्मर ए के पास वीट नहीं थी तो उसकी डिमांड पूरी हो गई, और फार्मर बी के पास राइस नहीं है तो उसकी डिमांड पूरी हो गई, तो दोनों की डिमांड्स यहाँ पे मीट हो गई, राइट। अब ये बहुत ही सिंपल मॉडल था, इसी में कुछ और हम ऐड करते हैं। मान लो कि फार्मर सी है, फार्मर सी है जो कि पल्सेस कल्टीवेट करता है, ठीक है। अब फार्मर ए को वीट भी चाहिए, पल्स भी चाहिए, तो वो कुछ, कुछ राइस अपना वो फार्मर बी को देगा और कुछ राइस फार्मर सी को देगा, सो that farmer B से उसे वीट मिल जाए और फार्मर सी से उसे पल्स मिल जाए, ठीक है। तो आ, ऐसे हमने टू लेयर्स में देख लिया कि कैसे कैसे अगर बहुत सारे फार्मर्स हैं तो वो एक दूसरे के डिमांड को कैसे पूरा कर रहे हैं, ठीक है। यही सेम कॉन्सेप्ट हम इंटरनेशनल ट्रेड में भी लगा सकते हैं। जैसे, जैसे आपने बहुत पहले सुना होगा कि इंडिया स्पाइसेस का बहुत बड़ा मार्केट रहा है, ठीक है। तो इंडिया में स्पाइसेस बहुत होते थे, इनफैक्ट अभी भी बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होती है यहाँ। तो ग्लोबल लेवल पे आ, इंडिया ग्लोबल सप्लाई को मीट करता है, ठीक है। तो स्पाइसेस हमारे पास बहुत ज़्यादा हुआ करते थे पहले भी, और ये बहुत अर्ली अर्ली एज से इसकी ट्रेड हो रही है इंडिया से। तो लोग बाहर से आते थे, इनफैक्ट पोर्चुगीज जब आए थे तो वो भी स्पाइस मार्केट को एक्सप्लोर करने आए थे इंडिया में, ठीक है। तो इंडिया के पास स्पाइस है, तो कोई अगर मान लो दूसरी कंट्री पोर्चुगीज़, वो इंडिया में आके बोलती है कि आप हमें स्पाइस दो, हम इसके बदले में आपको ज्वेलरी देंगे, ठीक है, या फिर जो प्रीशियस मेटल्स होते हैं जैसे गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया। तो इंडिया को स्पाइसेस और भी जैसे मान लो टेक्सटाइल से रिलेटेड कॉटन हो गया, और वो सारी चीज़ जो इंडिया में प्रोडक्शन जिसकी होती थी, तो उसके बदले इंडिया को प्रेशियस मेटल्स मिलते थे, गोल्ड सिल्वर ये सब। इसीलिए आपने बहुत बार सुना होगा कि इंडिया को गोल्डन बर्ड भी बोला जाता है, बोला जाता था, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारे पास गोल्ड के रिजर्व बहुत ज़्यादा हो गए थे। क्यों? क्योंकि हम ट्रेड इसी में क्या करते थे, हम अपना सामान उनको देके उनसे गोल्ड में ही पेमेंट लेते थे। तो ये पूरा बार्टर सिस्टम ही है कि आपने कोई चीज़ उनको दी और उसके बदले में वो कुछ आपको दे रहे हैं। लेकिन अब ये सिस्टम में प्रॉब्लम क्या है कि मान लो कि मुझे स्पाइस चाहिए और मेरे पास गोल्ड है, तो मैंने गोल्ड दे दिया, उसके बदले में मैंने स्पाइस ले ली किसी से। ये भी हो सकता है कि जो मुझे स्पाइस दे रहा हो उसको गोल्ड की ज़रूरत ना हो, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि इंडिया को, मान लो कि इंडिया ने सडनली ऐसा रियलाइज़ किया कि हमारे पास गोल्ड बहुत ज़्यादा हो गया है, तो अब हम किसी से गोल्ड में नहीं, अब हम किसी से गोल्ड में पेमेंट नहीं लेंगे, हम कुछ और लेंगे उससे। सपोज कि इंडिया ने डिमांड कर दी कि हमें इसके बजाय आ, हमें कुछ और चाहिए, टेक्सटाइल चाहिए हमें। मान लो कि किसी साल ऐसा हुआ कि टेक्सटाइल की प्रोडक्शन कम हो गई, तो इंडिया ने बोला कि हमें टेक्सटाइल सेक्टर का कुछ चाहिए स्पाइस के बदले, लेकिन जो पोर्चुगीज़ आ रहे हैं उनके पास ये खुद ही नहीं है, तो वो कहाँ से देंगे। तो यही कुछ कुछ प्रॉब्लम है जिसको एड्रेस करने के लिए ये सोचा गया कि अगर कोई कॉमन मोड हो पेमेंट का, ठीक है, तो उसको यूज़ करके ये, ये प्रॉब्लम को एड्रेस किया जा सकता है। क्यों? तो किसी, किसी इकोनॉमिक सिस्टम में बहुत सारे बहुत सारे प्लेयर्स हो सकते हैं, बायर्स हों, सेलर्स हों, ठीक है, उन सबको कनेक्ट करता है करेंसी, जो कि एक कॉमन मोड है पेमेंट का। अगर ये ना रहे तो बहुत ही कॉम्प्लेक्स हो जो हो जाएगा। जो मैंने समझाया था कि राइस है, वीट है, पल्स है, अब इतनी सारी चीज़ें कोई खरीद पाए या बेच पाए, उसके लिए सिर्फ एक अगर कॉमन करेंसी हो तो वो सफिशिएंट है। जैसे अगर ए को राइस बेचना है किसी को, तो वो राइस बेच के किसी भी करेंसी के फॉर्म में पेमेंट एक्सेप्ट करके और उसी करेंसी को यूज़ करके वो कुछ भी खरीद सकता है बाकियों से। जैसे बी से हो सकता है वो वीट खरीद ले, सी से हो सकता है पल्स खरीद ले, ठीक है, ई से हो सकता है कोई गोल्ड, गोल्ड या सिल्वर खरीद ले, लाइकवाइज डी से कुछ और खरीद सकता है वो, ठीक है। तो एक सिंपल जो हमारा कॉमन मोड ऑफ पेमेंट है, अगर उसको यूज़ करने लग जाए लोग तो सबकी प्रॉब्लम यहाँ पे एड्रेस हो सकती है, ठीक है। तो ये मैंने आपको समझा दिया कि कैसे करेंसी एक मोड ऑफ पेमेंट बन गया। लेकिन अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि ये जो मोड होगा इसको, इसको अप्रूव कौन करेगा? मतलब कि जैसे हो सकता है कि मैंने आपको बोला कि आप मुझे कुछ दे रहे हो, मेरे पास जो एसेट है वो मैंने आप, आपको दे दिया। अब जो एसेट मैंने आपको दिया है क्या वो दूसरे लोग एक्सेप्ट करेंगे? क्योंकि अगर कोई एक्सेप्ट नहीं कर रहा है तो वो फिर आपके किसी काम का नहीं है। मैंने आपको दे दिया, आ, मैंने आपसे कुछ परचेज किया, मैंने आपको इसके बदले में कुछ दे दिया, अब अगर वो चीज़ आप अगर यूज़ ना कर पाओ मार्केट में, वो फिर आपके लिए बेकार है, राइट। तो यहाँ पे काम आता है जिसको बोलते हैं सोवरेन गारंटी, बोल लो टेक्निकल, टेक्निकल वर्ड में सोवरेन गारंटी। मैं आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ, ये हंड्रेड रुपी नोट है, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखना आप, यहाँ पे लिखा हुआ है गारंटीड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, मतलब कि इंडिया में आप कोई भी सामान खरीद रहे हैं जो कि सौ रुपये का हो या फिर उसके, उसके इक्विवेलेंट हो, तो कोई भी सेलर ये रिफ्यूज़ नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट से गारंटीड है, मतलब ये सबको एक्सेप्ट करना होगा। तो इसीलिए जो हमारी करेंसी होती है किसी भी देश की, जो फिएट करेंसी है, फिएट करेंसी मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू जो अप्रूव्ड है, उसको लीगल, लीगल टेंडर भी बोला जाता है, ठीक है, लीगल टेंडर भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो आप, गवर्नर का स्टेटमेंट है कि I promise to pay the bearer the sum of one hundred rupee, right. तो ये प्रॉमिस है, ये सॉवरेन गारंटी है कि आपको uh, इसकी इक्विवेलेंट वैल्यू मिलेगी, ठीक है। तो ये हमने देख लिया। अब बात करते हैं यूएसडी की, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर है। किसी भी देश के करेंसी को डिनोट करने के दो तरीके होते हैं। एक तो हम सिंबल में कर सकते हैं, जैसे कि डॉलर का ऐसे होता है कुछ, ठीक है। अगर हम रूपी की बात करें तो कुछ ऐसे होता है। उसी तरह आ, ये हो गया, ये I think yuan China का है, ठीक है। उस, उसके बाद आप यूरो को देखोगे तो कुछ ऐसे होगा। तो एक तो हम सिंबल से कर सकते हैं डिनोट, दूसरा हम उसको अल्फ़ाबेटिक वे में भी कर सकते हैं डिनोट। जैसे जो पहले दो लेटर्स होते हैं वो कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं और जो थर्ड होता है वो उसके करेंसी को डिनोट करता है। तो जैसे इसका फुल फॉर्म हो गया यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर। लाइकवाइज अगर हम इंडिया की बात करें तो वो हो जाएगा I N R, मतलब इंडियन रूपी, ठीक है। उसी तरह चाइना की बात करें तो सी एन वाई चाइना, और ये हो गया Yuan. उसी तरह ठीक है, तो ये हमने देख लिया। अब यूएसडी कैसे इसमें आता है, तो 1944 के पहले जब ब्रेटन वुड्स एग्रीमेंट हुआ था, जिन लोगों ने हमारा कोर्स परचेज किया है या फिर जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, टाइम टू टाइम ये चीज़ें न्यूज़ में आती हैं और मुझे लगता है किसी ना किसी वीडियो में हमने इसको कवर किया भी है। तो 1944 में एक अग्रीमेंट हुआ जिसको बोलते हैं Bretton Woods agreement, Bretton Woods agreement. तो उसमें उस अग्रीमेंट में ये बात बोली गई कि जो यूएसडी है, यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर, उसको ग्लोबल करेंसी की तरह यूज़ किया जाए। क्यों? क्योंकि उस समय, आ, उस समय यूएस एक्चुअली इमर्ज कर रहा था एज अ मेजर इकोनॉमी, तो उनकी करेंसी क्योंकि सबसे ज़्यादा वैल्यूड थी, एज इन सबसे ज़्यादा सर्कुलेशन में या फिर यूज़ में थी बाकी कंट्रीज़ के आ, द्वारा, तो यूएसडी को एक ग्लोबल करेंसी की तरह एक्सेप्ट किया गया। हालांकि उस समय पाउंड, उसकी भी वैल्यू बहुत ज़्यादा थी, अभी भी है, लेकिन अगर आप बोलोगे कि वर्ल्ड वॉर टू के एंड होते होते तक जो यूके का इन्फ्लुएंस है, ब्रिटेन का इन्फ्लुएंस था बाकी के कंट्रीज़ पे, वो वो बहुत हद तक कम हो गया था, ठीक है। और यूनाइटेड स्टेट्स के इकोनॉमिक रिलेशंस बहुत अच्छे, बहुत बहुत अच्छे तरीके से इम्प्रूव हो रहे थे, तो इसके वजह से यूएसडी की एक्सेप्टेंस बढ़ी और बहुत सारे कंट्रीज़ ने एक्सेप्ट किया। यूके के अगेंस्ट, मतलब यूके के करेंसी को लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया। इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, हम उस पर नहीं जाएंगे, बट हाँ एक बहुत बड़ा रीज़न ये था कि जैसे इंडिया हो गया, इंडिया उस समय भी फ्री नहीं हुआ था, तो ऐसे ऐसे बहुत सारे कंट्रीज़ थे जो अभी भी यूके के अंडर थे, तो वो किसी भी आ, मतलब वो इसके करेंसी को एक्सेप्ट करने को रेडी नहीं थे। बस आप अभी फ़िलहाल ये ये समझ लो। तो एक तो मैंने आपको बता दिया टाइमलाइन में कि 1944 जब ब्रेटन वुड्स अग्रीमेंट हुआ, उस समय यूएस के करेंसी को, that was USD dollar, तो उसको एक्सेप्ट किया गया ग्लोबली कि हम इसी को यूज़ करेंगे जब भी ग्लोबल ट्रेड की बात करेंगे। दूसरा एक मेजर ब्रेक थ्रू आया वो 1973 में। वो कब आया? जब ओपेक कंट्रीज़, ओपेक के ऊपर भी हम वीडियोस बना चुके हैं दो ऑलरेडी। तो ओपेक का मतलब होता है कि अगर हम ऐसे बात करें, जितने भी पेट्रोलियम पेट्रोलियम या फिर क्रूड ऑयल बोल लो, टेक्निकली ज़्यादा साउंड है, तो जितने भी क्रूड ऑयल प्रोड्यूसर्स हैं तो उनका ये एक कार्टेल बोल सकते हैं इसको, एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि डिक्टेट करती है कि क्रूड ऑयल के प्राइसेस ग्लोबल मार्केट में क्या होंगे। तो उन्होंने भी 1973 में एक्सेप्ट किया कि जब भी कोई कंट्री हमसे क्रूड ऑयल को परचेज करेगी तो हम उससे पेमेंट डॉलर में लेंगे। ये यूएस ने यूएस ने कन्विंस कर दिया ओपेक कंट्रीज़ को कि आप पेमेंट वहाँ से डॉलर में लो। अब इसके रीज़न बहुत हद तक पॉलिटिकल थे तो वो हमारे सब्जेक्ट का पार्ट नहीं है। आ, लेकिन इसके बाद इस एक मूव के बाद हुआ ये कि क्रूड ऑयल क्योंकि उस समय इसकी डिमांड बहुत ही पीक पे थी वहाँ से स्टार्ट हुआ है सब कुछ ऐसे। तो जैसे जैसे इसकी डिमांड बढ़ती गई फर्दर उसी तरह उसी के साथ साथ यूएसडी की डिमांड भी बढ़ती गई। क्यों? क्योंकि अगर किसी कंट्री को क्रूड ऑयल परचेज करना होता तो पहले उन्हें यूएसडी एक्वायर करना होता, पहले उन्हें ये खरीदना पड़ता कहीं से, उसके बाद ही वो इसमें पे करके फिर क्रूड ऑयल को परचेज कर सकते थे, राइट। तो डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई और जैसे जैसे किसी कंट्री के करेंसी की डिमांड बढ़ती है तो उसकी वैल्यू भी बढ़ती जाती है, ठीक है। तो ये एक रीज़न है कि क्यों USD United States dollar dominate करती है ग्लोबल मार्केट को। फिर अगर हम अभी की बात करें तो सबसे टॉप पे यूएसडी है डिमांड में, उसके बाद आप देखोगे कि यूरो, फिर उसके बाद पाउंड हो गया या फिर स्टर्लिंग बोल लो, उसके बाद येन, फिर Yuan. तो ये पांच करेंसीज हैं जो कि ग्लोबली सबसे ज़्यादा डिमांड में है, ठीक है। और यही पांच ऐसे करेंसीज हैं जिनको कि आईएमएफ ने आईएमएफ ने अपने एसडीआर में रखा है, ठीक है, जिसको बोलते हैं स्पेशल ड्राइंग राइट्स। तो ये पांच करेंसीज ग्लोबली जो भी टॉप फाइव करेंसीज हैं जो कि सबसे ज़्यादा डिमांड में हैं, तो उनको ऑटोमेटिकली एसडीआर में इंक्लूड कर लिया जाता है, ठीक है। तो अभी इंडिया यहाँ पे नहीं है, इंडिया इनफैक्ट बहुत पीछे है, लेकिन हाँ ये पांच वर्ल्ड के टॉप करेंसीज हैं, तो करंट ट्रेंड अभी फिलहाल ये है। ओके, अब हम आते हैं कि फिर इंडिया इंडिया इसको लेके क्या कर रहा है, तो इसलिए हमने इसको यहाँ पे हेडिंग रखा है इसका इंडियाज पुश। तो एक मैकेनिज्म जो कि लास्ट ईयर ही rbi के rbi ने इसे लॉन्च किया था, रूपी सेटलमेंट मैकेनिज्म। अब ये क्या होता है, तो जैसे मैंने आपको बोला कि फार्मर ए, फार्मर बी और इस तरह बहुत सारे फार्मर्स हो सकते हैं, राइट। तो हर कोई जब आपस में ट्रेड कर रहा होगा तो अगर कोई एक कॉमन पेमेंट का मोड हो तो सबके लिए बहुत आसान हो जाएगा कि जैसे ए को डी से कोई सामान लेना है तो वो इस करेंसी को यूज़ करके सामान ले ले, फिर ए के ए ने जो पे किया है और डी के पास जो अब आया है ए के थ्रू, यानी ए ने कुछ सामान खरीदा डी से और उसके बदले कुछ पे किया गया होगा, तो कुछ पे होने के आ, कुछ पे करने के बाद डी के पास जो आया है अमाउंट या फिर जो भी पेमेंट का मोड है उसके थ्रू जो भी वैल्यू यहाँ पे क्रिएट हुई है उसको यूज़ करके डी ई से कुछ खरीद सकता है। तो मतलब कि ये करेंसी सर्कुलेट होती रहेगी, राइट। तो ये सर्कुलेशन इसका बहुत हद तक ईजी हो जाता है तब जबकि सारे लोग एक्सेप्ट करें कि वो जब आपस में ट्रेड करेंगे तो यही करेंसी यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए यूएसडी जो मैंने टाइमलाइन आपको बताई थी कि 1944 में एक इवेंट हुआ, फिर 1973 में हुआ, और इसके बाद से यूएसडी बहुत ज़्यादा पिकअप कर गया, फिर वो कभी भी कम नहीं हुआ। तो उसी तरह इंडिया चाह रही है कि कुछ ऐसा ही इंडिया के साथ हो, ठीक है, इंटरनेशनल ट्रेड में, जिससे कि रुपी की डिमांड बढ़े, रुपी में लोग ट्रेड करें, हमारी जहाँ से भी ट्रेड होती है वो चाहे इंपोर्ट हो एक्सपोर्ट हो, ठीक है, तो वो रुपी में ही हो, ये हम चाह रहे हैं। लेकिन ये चाहने के लिए बहुत ज़रूरी है कि मान लो कि ए इंडिया है और जो बाकी के कंट्रीज़ हैं, ये मान लो यूएस है, ये मान लो चाइना है, ठीक है, ई से मान लो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, तो ऐसे जितने भी कंट्रीज़ हैं अगर वो सारे लोग अग्री करें कि वो रुपी को भी एक्सेप्ट करेंगे as a mode of international trade या फिर पेमेंट, तभी ये पॉसिबल हो पाएगा। लेकिन अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि यूएस क्यों मानेगा, अगर वो रुपी को एक्सेप्ट करता है तो उनके खुद के करेंसी की वैल्यू डाउन हो जाएगी, जिस भी करेंसी की डिमांड कम हो जाती है उसकी वैल्यू अपने आप कम हो जाएगी। तो यूएस कभी नहीं चाहेगा, चाइना कभी नहीं चाहेगा। उसी तरह यूरोपियन यूरोपियन कंट्रीज जैसे कि यूके हो गया, फ्रांस है, जर्मनी है, तो ये भी नहीं चाहेंगे क्योंकि यूरो की भी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे ऐसे नेट पर सर्च करके, तो अगर आप यूरोपीय यूरोपियन यूनियन के करेंसी को, जो कि यूरो है, उसको डॉलर के अगेंस्ट देखोगे तो इसकी वैल्यू ज़्यादा है, यूरो की ज़्यादा है। तो जब तो यूरोपियन कंट्रीज कभी भी नहीं चाहेंगे कि रुपी को ऐसे प्रमोट करे और उसमें उसमें पेमेंट एक्सेप्ट करे। तो फिर होगा कि अब इंडिया क्या करे जिससे कि हमारी एक्सेप्टेंस बढ़े, लेकिन उसके पहले ऐसा करने की ज़रूरत क्यों है? तो ऐसा ज़रूरत इसलिए है कि लास्ट ईयर अगर आप मार्च अप्रैल का डेटा देखो तो इंडिया का फॉरेक्स रिजर्व वो अराउंड 640 यूएसडी में 640 बिलियन डॉलर हो गया था, ठीक है। लेकिन जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़े हैं बहुत ज़्यादा और रुपी की वैल्यू बहुत डाउन होती होती जा रही थी, तो उस सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए rbi ने लास्ट ईयर अराउंड 40 बिलियन यूएसडी इतना मार्केट में सेल कर दिया है, ठीक है, ताकि रुपी की जो फॉल है वो कुछ कुछ टाइम के लिए रुक पाए। तो रुपी की फॉल को कम करने के लिए rbi ने क्यों क्यों इसको बेचा? तो ये पूरा डिमांड एंड सप्लाई का खेल है, आ, मैंने एक वीडियो में समझाया भी था, लेकिन मैं यहाँ पे बेसिक उसका समझा देता हूँ फिर से। जैसे मान लो कि डॉलर की वैल्यू बढ़ती जा रही है रुपी के अगेंस्ट, ठीक है, और वो फॉल ऐसा है कि वो फ्री फॉल जैसा है मान लो। तो rbi क्या करती है कि जो उनका फॉरेक्स रिजर्व है, फॉरेक्स रिजर्व में बहुत सारे करेंसीज हो सकते हैं, लेकिन अभी हम अपने आर्गूमेंट के लिए अभी सपोज करते हैं कि बस यूएसडी के फॉर्म में है, तो जब भी ऐसा होगा कि डॉलर की वैल्यू रूपी के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है मतलब कि इसकी डिमांड काफ़ी हाई है। अब डिमांड अगर किसी चीज़ की मार्केट में बहुत हाई है और उस रेशियो में सप्लाई नहीं हो पा रही है तो ऑब्वियस सी बात है उसकी प्राइस बढ़ती जाएगी। जैसे मान लो कि टोमेटो, पोटैटो, ये सब अगर मार्केट में बहुत कम क्वांटिटी में अवेलेबल है तो उसकी प्राइस बढ़ती जाती है, वो फिर कंट्रोल में नहीं रहता। RBI इसी सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए क्या करती है कि कुछ यूएसडी जो उनके पास रिजर्व में पड़ा हुआ है उसको मार्केट में सेल कर देती है। जैसे ही मार्केट में सेल करेगी तो मार्केट में डॉलर की सप्लाई बढ़ जाएगी, एंड जिस भी चीज़ की सप्लाई मार्केट में बढ़ती है तो उसकी प्राइस, उसकी प्राइस थोड़ी कम हो जाएगी। तो इसलिए RBI को, इसलिए RBI को ये अपना रिजर्व थोड़ा सा बेचना पड़ता है। तो अराउंड 40 बिलियन यूएसडी हमने लास्ट ईयर सेल किया है, ठीक है। अब ये हमें सेल नहीं करना पड़ता। आ, सेल करने से नुकसान क्या है कि हम अभी भी एक इंपोर्टिंग कंट्री हैं, मतलब हमारा इंपोर्ट हमेशा एक्सपोर्ट से ज़्यादा होता है। तो अगर हमने अपने फॉरेक्स रिजर्व को बेच दिया, यूएसडी को बेच दिया, तो फिर इंपोर्ट करने के लिए हमारे पास पैसे बहुत कम रहेंगे। अभी जैसे पाकिस्तान का हाल देख लो आप, अराउंड सिक्स बिलियन यूएसडी उनके पास पड़ा हुआ है, ठीक है, और ये एक हफ्ते का खर्चा उठाने के लिए भी काफ़ी नहीं है। तो ऐसी प्रॉब्लम इंडिया में ना आए, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने रुपी को स्ट्रॉन्ग करें, सो that आ, किसी और कंट्री को ज़रूरत पड़े कि वो हमारे करेंसी को अपना अपने रिजर्व में रखे, ना कि हम डॉलर को अपने रिजर्व में रखें, राइट। तो ये दो रीजंस है जिसकी वजह से RBI ने प्रमोट करना शुरू किया है और उन्होंने बोलना शुरू किया है, बाकी कंट्रीज़ के साथ टॉक्स स्टार्ट हो गए हैं, सो that जो दूसरे कंट्रीज़ हैं वो हमारे करेंसी को अपने रिजर्व में रखें, ठीक है। तो आज के आर्टिकल में क्या-क्या बातें हैं वो हम देख लेते हैं। मैंने आर्टिकल को यहाँ पे, आर्टिकल के कंटेंट को रखा है, जितने भी हाईलाइटेड यहाँ पे आपको वर्ड्स दिखेंगे वो इंपॉर्टेंट है। तो पहला हम रीड करते हैं कि with the Reserve Bank of India's rupee settlement mechanism still in its early days, Russian buyers are offering payments to Indian exporters in yuan. अब प्रॉब्लम यहाँ पे है, तो प्रॉब्लम क्या है इधर कि इंडियन एक्सपोर्टर्स मतलब हम जो सामान बेच रहे हैं उसके बदले में Yuan में पेमेंट मिल रही है। अब Yuan में पेमेंट मिल रही है तो इससे Yuan की वैल्यू बढ़ेगी और रुपी को कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो जो हमारा पूरा पर्पस था कि हमें रुपी के यूज़ को बढ़ाना है, प्रमोट करना है, वो नहीं हो पा रहा, उसका फ़ायदा चाइना को मिल रहा है यहाँ पे। ये प्रॉब्लम यहाँ पे हाईलाइट की गई है। नेक्स्ट है इसमें कि इंडियन एक्सपोर्टर्स have flagged. अब अगर आप हाईलाइटेड कंटेंट को देखो तो acceptance of yuan payments will further strengthen the Chinese currency, जो बात मैंने आपको बता दी, ठीक है। अब इस इशू को काउंटर करने के लिए क्या किया जाए, तो सबसे पहला कि जो हमारे एक्सपोर्टर्स हैं उनका ये बोलना है कि इंडिया के ज़्यादातर बैंक्स को अभी अप्रूवल नहीं मिली है सो that वो रूपी सेटलमेंट मैकेनिज्म को इम्प्लीमेंट कर पाए। तो जब उनको अप्रूवल नहीं मिली है और ट्रेड ऑलरेडी हो रही है तो यहाँ पे गवर्नमेंट को या फिर RBI को थोड़ा फास्ट एक्ट करने की ज़रूरत है, ठीक है। ये जो एसओपी की बात हो रही है यहाँ पे, मतलब कि किसी भी जब न्यू मैकेनिज्म को इंट्रोड्यूस किया जाता है तो एक सेट ऑफ गाइडलाइंस होती है कि आपको ऐसे ऐसे काम करना है, वो अभी तक पूरा इशू नहीं किया गया है, जिसकी वजह से एक थोड़ी सी कन्फ्यूजन की स्टेट है अभी।
इसलिए एक्सपोर्टर्स को मजबूरन फोर्स्ड होके उनको Yuan में पेमेंट लेनी पड़ रही है, क्योंकि किसी न किसी करेंसी में तो पेमेंट लेनी पड़ेगी उनको। दूसरा यहाँ पे ये है कि अगर हम ऐसे देखें तो एक यहाँ पे इशू ये है कि जो हमारे इंडियन बैंक्स है या फिर Russia के जो बैंक्स है जिनका वहाँ पे अकाउंट होगा, तो अगर हम पेमेंट मान लो कि इंडियन एक्सपोर्टर्स को पेमेंट अगर रुपी में करनी है तो इंडियन बैंक्स के ब्रांचेज Russia में होने चाहिए, सो that जो वहाँ के इंपोर्टर्स हैं जो इंडिया से सामान ले रहे हैं वो वहाँ के किसी इंडियन बैंक में पेमेंट कर पाए। तो वैसा कुछ अभी वैसा कुछ अभी मैकेनिज्म नहीं हो पाया हमारा, बन नहीं पाया है, तो इसमें डिले हो रहा है जिसकी वजह से Yuan में पेमेंट अभी कंटिन्यू हो रही है, ठीक है। Then अभी ये बात हुई है कि एक नोडल ऑफिसर अपॉइंट किया जाएगा for having a single point of contact, मतलब कि हर कंट्री में पेमेंट फास्ट फास्ट तरीके से हो और कोई वहाँ पे इशू ना हो, इसके लिए नोडल ऑफिसर्स अपॉइंट किए जाएंगे। अब ये सब बातें हैं जो कि बोली गई हैं कि होनी है, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है। वोस्त्रो अकाउंट आप यहाँ पे देख पा रहे होगे, तो इसका मतलब ये होता है आ, दो टाइप के अकाउंट हो गए, नोस्ट्रो और वोस्त्रो, ठीक है। नोस्ट्रो का मतलब ये हो गया कि our account with you, मतलब आ, हमारे कंट्री का अकाउंट किसी और कंट्री में हो तो उसको बोलेंगे नोस्ट्रो। वोस्त्रो का मतलब हो गया कि आपका अकाउंट हमारे पास, your account with us, तो वो हो गया वोस्त्रो। तो अगर इंडिया को रुपी में ट्रेड, रुपी में रुपी में अगर इंटरनेशनल ट्रेड करनी है तो हमारे बैंक्स के अकाउंट बाहर भी होने चाहिए, या फिर वहाँ पे कोई रुपी एक्सेप्ट करे इसके लिए आ, वहाँ के किसी बैंक में हमारा अकाउंट होना चाहिए। मतलब ये बहुत अलग अलग चीज़ें नहीं हैं, ये रिलेटिव होती हैं, ठीक है। तो अभी तक हम इस पर वर्क नहीं कर पाए हैं और हमारा जो नेटवर्क है वो उतना अभी बिल्डअप नहीं हो पाया है, ठीक है। तो आर्टिकल में इतना ही था। ये एक Russia का बैंक है, जैसे यहाँ पे आईसीआईसीआई और एचडीएफसी है, वैसे ही ये Russia का बैंक है जिसमें हमारा जिसमें हमारा नोस्ट्रो अकाउंट होना था, ठीक है। तो वो अभी तक पूरा हो नहीं पाया है। तो ये थे। नेक्स्ट इसमें ये बताया गया है कि एक सैंक्शन का भी रिस्क है, मतलब अगर प्राइवेट बैंक्स इंडिया के या फिर पब्लिक बैंक्स भी अगर वो Russia में एक्टिव हो जाते हैं तो हो सकता है कि उन पर सैंक्शन लगा दिया जाए, ठीक है, बाय the US या फिर जो यूरोपियन कंट्रीज़ है। तो इसके डर से भी बहुत एक्टिवली वहाँ पे ट्रेड नहीं हो पा रही है रुपी में। तो ये सब कुछ इशूज़ हैं जो गवर्नमेंट को डील करना पड़ेगा उससे, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइम कोई भी इसके ऊपर अपडेट आती है तो हम उस पर बात करेंगे। I hope कि आज का कंटेंट आपको ठीक लगा हो। Thanks for watching.